तो मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि ये सूखा बादाम है, ये काजू है, जो कि काजू भी भिगो कर खाना चाहिए। यानी काजू बहुत नरम होता है, उसको एक घंटे भिगो लें तो काफ़ी उसमें जैसे हम चना को ऐसे ही कच्चा खाएँ, बिना भिगोए, बिना भूने तो वो काफ़ी फ़ायदेमंद नहीं होता। लेकिन अगर हम उसको भून के अलग अलग तरीक़ों से खाने से, भून के, चना को भून के खाने से गुड़ के साथ खून बढ़ाता है, चना को अंकुरित करके खाने से भी काफ़ी ताकत होता है, चना को उबाल के भी खाने से काफ़ी ताकत होता है। उसी प्रकार से ड्राई फ्रूट को कई प्रकार से खाया जाता है। तो ये देखिए, ये है किशमिश, ये है बादाम, ये है काजू। तो काजू बहुत नरम होता है। तो आप देखेंगे कि बादाम को हम भिगा के रखे हैं। ये देखिए, अब हम इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। ये बादाम काफ़ी कड़ा होता है, ये बादाम को भिगा लिए। तो आप देखोगे कि बादाम का ये सूखा हुआ भाग, ये गीला, ये भिगोया, जैसे हम चना को भिगो जाते हैं तो दुगना हो जाता है बड़ा, वैसे ही। और आप देखोगे इसको, आप इसको चाहोगे भी तो ये इसका छिलका नहीं निकल सकता बादाम, ये बादाम का जो सूखा है। और इसको देखो, ये आराम से ये छिलका इसका ये निकल गया। तो जैसे हम जिसको भी कमज़ोरी दूर करने के लिए या बच्चों को दिमाग बढ़ाने के जब भी हम इसको देते हैं तो इसको क्या करते हैं, या तो हम इसको यहाँ रख देते हैं। ये देखिए, ये छिल गया, अब बादाम दुगना बड़ा है भीगने पर। तो क्या करते हैं हम, बादाम को थोड़ा सा शहद ले लेते हैं और उसमें डुबा के बच्चों को देते हैं खाने के लिए, जो भी खाना चाहे तो ये खाने में स्वादिष्ट भी हो जाता है और ये बलवर्धक भी हो जाता है, बच्चों का दिमाग भी इससे तेज़ होता है। मैं आपको बता रही हूँ, छिलका को आराम से उतार लें और इसको शहद में मिला के फिर खाने के लिए दें। मान लीजिए जैसे किसी को बच्चा पैदा हुआ है तो उसको घी वगैरह मना रहता है कि घी में तल के उनको नहीं देना है दो तीन महीने तक। तो इस तरीके से बादाम को निकालें और निकालने के बाद उसको शहद दें, दो तीन चम्मच शहद दें। शहद भी मैं आपको दिखाती हूँ, शहद में डुबा के रखना है उसको। जैसे छोटा बच्चा है तो उसको पाँच बादाम काफ़ी है और कोई बड़ा खा रहा है तो उसको दस बादाम काफ़ी है। दस बादाम भिगो के रात को भिगो दें और सुबह उसको खा लें। ये ये देखिए, अब इस बादाम को इसमें, ये शहद है, इसमें डुबा देते हैं और चम्मच से निकाल के खाते हैं। जब आप खाने लगो इसको तो आप इसको इतना चबा के खाओ, कोई कोई लोग तो इसका पेस्ट बना लेते हैं, पेस्ट नहीं बनाना चाहिए। जब आप चबा के खाओगे तो आपको दांतों से भी मजबूती मिलेगी और दांत के कई बीमारी भी दूर होती है। चबा के खाएं और मुंह में घुमाएं चारों तरफ, तो ऐसे छाला वाला की जो भी दिक्कत होती है उससे भी ये दूर हो जाता है। तो किशमिश को बहुत नरम होता है, भिगोने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगी कि ये किशमिश किससे बनता है? अंगूर से बनता है। और जब भी हम कोई चीज़ सुखाते हैं, जैसे कि जब जहाँ किशमिश बनता है, यानी जहाँ सुखाया जाता है, तो बड़े-बड़े छत रहते हैं, छत पर इसको डाल दिया जाता है, कम से कम पंद्रह दिन तक ये सूखता है। तो काफ़ी धूल मिट्टी सब इसमें पड़ा रहता है, तो ये ऐसे पैक किया जाता है। तो आप कभी भी, इससे पहले भी बताई हूँ कि जब भी आप मेवा इस्तेमाल करें तो विशेष करिए धो के इस्तेमाल करें। मैं इसमें दिखाती हूँ कि कितनी इसमें गंदगी रहती है, आप ध्यान से देखें। ये देखिए, इसमें हम पानी डाल दिए। पानी का आप कलर देखना, क्योंकि जब भी हम कोई चीज़ सुखाते हैं तो उसमें धूल मिट्टी पड़ती ही है। आप ऐसे ऐसे दिखता नहीं है कि इसमें धूल मिट्टी है, लेकिन इसमें काफ़ी धूल मिट्टी रहता है। तो आप इसको बिना धोए ना खाएं। आप देखो, मैं इसको धो देती हूँ अच्छे तरीके से, और कितना पानी गंदा होता है। धो लें, और धोने के बाद जैसे मान लीजिए आप इसको कुछ कहीं मेवा लड्डू गरम डाल रहे हैं तो इसको सूती कपड़े से थोड़ा सा दबा के पानी निकाल लें और सुखा लें, फिर इसको यूज करें। अब देखिए पानी, अब इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। एक बार हम इसको और धो लेंगे। ये इसमें पानी है, ये देखिए। तो आपके हम स्वास्थ्य के लिए बता रहे हैं कि इसके पहले आप धो के नहीं खाते होगे अगर, तो आप धो के खाओ इसको। ये देखो पानी, ये पानी कितना गंदा है, ये धूल मिट्टी है। जब एक महीने तक पंद्रह दिन तक ये सूखता है तो इसमें काफ़ी धूल मिट्टी हो जाता है। हम दोबारा भी इसको धोएंगे, इसमें दोबारा भी निकलेगा पानी गंदा। अब हम इसको यहाँ निकाल लेंगे और थोड़ा सा सूती कपड़े से इसको दबा के आप इसको सुखा लें। और इसके देखिए ये गंदा है पर कम गंदा है। तो इस तरीके से आप किशमिश को धोएं, धोए बगैर ना बच्चों को दें और ना खुद खाएं, या ना किसी हलवा में या किसी भी चीज़ में डाल रहे हैं तो बिना धोए नहीं। अब आई ये काजू की बात। तो काजू पूरी तरह से शुद्ध है, इसमें कोई गंदगी नहीं रहती है। इसको भी अगर आप चाहें तो एक घंटे तक भिगोएंगे जब, तो ये भी काफ़ी मोटा मोटा हो जाता है, ये बहुत नरम होता है। तो भिगो के इसको भी शहद के साथ ये भी खाया जाता है। तो मुंह की कई बीमारी, जैसे मुंह में जो दुर्गंध आता है या छाले पड़ते हैं या कोई भी जैसे बीमारी है, पायरिया की बीमारी है, तो ये मेवे के साथ जब शहद खाते हैं तो कई बीमारियां भी दूर हो जाती हैं। तो आशा है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी होगा। और जो अभी तक ऐसा नहीं करते थे, जो बच्चों को बादाम वगैरह देते थे, तो इस तरीके से देने से आपका जो देते थे पहले उससे दस गुना लाभ होगा और आपको काफ़ी हाइजीनिक ये सब चीज़ें मिलेंगी। तो इसी तरह के वीडियो, छोटे-छोटे से वीडियो टिप्स हैं ये, तो छोटे-छोटे से वीडियो हैं। आगे भी मैं आपको ऐसे ही वीडियो दूंगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।